नमस्कार दोस्तो स्वागत है सूज स्वागत है मैं आप सभी का एक बार फिर से क्रिकेट एंकाउंटर की एक और नई वडियो में और दोस्तो आज की इस वडियो में हम बात करने वाले है कि भाई या IPL 2024 में जो है Royal Challengers Bangalore की टीम की auction strategy जो है किस तरह की रह सकती है कौन से कौन से प्लेयर्स को requirement के हिसाब से RCB की टीम टारगेट करने वाली है क्या नीट रहने वाली है और कौन से कौन से बड़े टारगेट आपको RCB की टीम की तरफ से confirm दिखने वाले देखे गाईज अब World Cup 2023 में तो भारती टीम ने दिल तोड़ दिया 140 करोर फैंस का लेकिन दिल जीता है हमने जो है दिल जीता है सब प्लेयर्स ने जो है काफी अच्छा परफॉर्म किया है और अब समय आ चुका है प्लेयर्स की लिस्ट के बारे में बात कर लेते हैं उसके बाद जो है मौक्शन स्ट्रेटीजी की तरफ बढ़ेंगे तो सबसे पहले आप रिटेंड प्लेयर्स की लिस्ट आप अपनी स्क्रीन पर देख पर रहोंगे प्लेयर्स की रूप में स्टेक अप करने वाली है जी हाँ दोसो ये साथ प्लेयर्स आपको जो है कन्फरम्ड आर्सेवी की टीम में दिखने वाले है क्योंकि विराट कुली का बहुत ज़दा में रोल रहने वाला है वल्लकप 2023 में शांदार परफॉर्मेंस किया था विंटेज विराट कुलीस बैक 5 डूपलेस कप्तानी करने वाले है बहुत ही अच्छी कप्तानी पारी भी खेल रहे थे ये ग्लेन मैक्सवेल का रोल भी एज़ा फिनीशर बहुत ही ज़दा एहम रहने वाला है मुहमा सिराज भी होने वाले है रजट पार्टी तर आर्सिबिकटीं के एक्स फैक्टर है मिडिल ओर्डर में स्टेबिलिटी प्रदान करने वाले है विल जैक्स भी होने वाले है बहुत ही ज़ादा बहतरीन पोटेंशल एनके पास ऐसा ओल राउंडर और ज diret प्लेएर्स की लिस्ट आप अपनी स्क्रीन पर अब रिलीस्ड प्लेइस की बात करे लेते हैð अब दिनेश कार्टिक का ace factor आ चुक है क्योंकि दिनेश कार्टिक का form पी इतना साथ नहीं दे रहा है पिसले साल के IPL में बहुत ही ज़ादा flop performance किया था और 5.5 करोड उपे की बहुत ही बड़ी रकम थी हरशल पटेल के बहुत ज़ादा high chances है कहा जा रहा था कि trade हो जाएंगे लेकिन trading window की मतलब official date जो है मतलब समात हो चुकी है बहुत सारे अच्छे गिंदबाज आने वाले हैं सिदार्थ कॉल और डेविड विली का नाम भी निकल करा रहा है तो RCB की retained और release players की list आप अपनी screen पर देख पा रहे होंगे आपके मताबिक कौन से कौन से होंगे आप भी फटा-फट से बता सकते हो दोस्तों बात कर लेते कि RCB की टीम की निलामी में क्या रणनीती रहने वाली है तो सबसे पहली strategy जो कि RCB की टीम इस साल भी अपनाने वाली है वो है AB Develiers का replacement जी आँ दोस्तों पिछले दो सालों से उस area को कोई cover नहीं कर पा रहा है आपने देखा होगा Glenn Maxwell भी consistently perform नहीं कर पा रहा है लेकिन ऐसे तीन धाकर बले बास बताने वाला हूँ जो कि RCB की टीम इस साल अगर target करती है तो AB Develiers को जो है मतलब आप cover up कर सकते हो वैसे तो उनका कोई replacement नहीं है लेकिन आप कई हद तक जो है मतलब उस area को cover कर सकते हो तो सबसे पहला बले बास जो की है Travis Head जी हाँ दोसो 440 वोल्ड का जटका दिया था भारती टीम को World Cup 2023 के final में और RCB की टीम जो है इनको definitely target करने वाली है क्योंकि guys 2014 में भी खेल चुके RCB की टीम में और इतना खास performance नहीं था लेकिन अभी बहुत ही अच्छे form में चल रहे है दूसरा बले बास है डार्ली मिचल आपने देखा होगा 2023 के World Cup में भारती टीम के गिंदवासों के खिलाफ जो है ये काफी अच्छे shots लगा रहे थे धरम साला में भी शतक आया था और semi final में मुंबई में भी शतक आया था तो डार्ली मिचल एक बहुत ही अच्छे potential बले बास हो सकते हैं इनके पास middle order में stability बहुत अच्छी है attacking mode भी खेल सकते हैं और defensive भी खेल सकते हैं और तीसरा बले बास जो की है Stevens में जियां दोस्तों अब वैसे तो Stephen Smith जो है मतलब ऐसा मतलब आकरमक रूप से नहीं खेलते है तेज नहीं खेलते हैं लेकिन ये भी ठीक थाग जो है middle order में stability प्रदान कर सकते हैं और मेरे इसाब से RCB की टीम इनको भी देख सकते हैं क्योंकि एक leadership role में भी काफी हथ तक जो है इसका मैं आपको एक genuine reason भी बता देता हूँ दरसल दोस्तों पिछले दो सालों से आपने देखा होगा RCB की टीम में दो यंग प्लेयर से जो की है अनुज रावत और महीपाल लोम रोड वो as a middle order खेल रहे हैं लेकिन उन पर आप ज़्यादा depend नहीं रह सकते हो अगर विराट कुली का बल्ला नहीं चलता है तो आपके पास एक quality middle order बल्ले बास होना ची राज़त पार्टीदार के साथ जो है RCB की टीम हो सकता है कि रियान पराग को target करें क्योंकि रियान पराग जो है राजिस्तान रोयल्स की टीम की तरफ से रिलीज हो सकते है 3.80 करोड उपे की बड़ी रकब में राजिस्तान रोयल्स की टीम ने पिछले 3 सालों से उनको stack up करके रखा है लेकिन perform नहीं कर पा रहे है तो राजिस्तान रोयल्स की टीम जो है most likely उनको release कर सकती और अभी काफी अच्छा perform करकर आ रहे है और domestic cricket में as a all rounder वो मतलब काफी अच्छा perform करकर आ रहे है उसके अलावा पृत्वी शौ के भी बहुत ज़्याद़ चांसे से आने के अगर पृत्वी शौ आ जाते तो आप as a opener भी उन्हें देख सकते हो क्योंकि पृत्वी शौ का county cricket में काफी अच्छा performance था और मनीश पांडे के भी चांसे से SRH की टीम जो है माफ करना तो मेरे इसाब से अगर ये तीन बले बास को RCB की टीम target करती है तो उनका middle order और ज़्यादा quality वाला हो जाएगा quality जो है बहुत ज़्यादा increase हो जाएगी तो आपके क्या opinion है कौन से कौन से players को RCB की टीम जो है target कर सकती as a middle order better आप भी फटा फट से अपनी राय जो है नीचे comment box में बता सकते हो comment box आपके जोस्तो तीसरी strategy जो कि RCB की टीम जो है अपनाने वाली है वो है भाई need a proper stable finisher आपने देखा होगा 2023 में माइकल, ब्रैस्वल, दिनेश, कार्थिक और सहबास, हमत के रूप में इतने ज़ादा satisfying नाम नहीं थे और as a finisher ये कारगर साबित भी नहीं हो पा रहे थे और experience के मामले में भी इतने कोई खास नहीं है लेकिन ये team जो है रचिन रविंद्र के पीछे जाने वाली है definitely ये team जो है target करने वाली रचिन रविंद्र को क्योंकि आपको spin भी provide करके देंगे, आपको जो है नीचे बल्ले बाजी भी करके दे सकते stability प्रदान करके दे सकते है और रचिन रविंद्र का कुछ दिन पहले statement आया था कि I love to play IPL और RCB की टीम उनकी favorite है तो मेरे इसाब से IPL 2022 में आपको जो है रचिन रविंद्र RCB की टीम में देख सकते है, उसके अलावा अब्दूल समत के पीछे भी ये team जा सकती है हाला कि अब्दूल समत इतने खास form में खेल ली रहा है, लेकिन कुछ बोल नी सकते है नेवर सेज, नेवर रिंकू सिंग भी बहुत अच्छे form में खेलते थे और इनका भी थोड़ा बहुत career मतलब high हो सकता है उसके अलावा Pat Cummins को भी देख सकती है तो आपके क्या opinion इस पर आप भी फटा-फट से बता सकते हो मेरे इसाब से जो है मतलब ये area पे भी ध्यान देना पड़ेगा RCB की टीम को दोस्तो चौती strategy जो कि RCB की टीम की 2024 में रहने वाली है वो है नीड अप proper foreign spinner इसका आपको एक genuine reason भी आपको बता देता हूँ तो वनिंदू हसरंगा को ये team रिलीज करने वाली क्योंकि 10 करोड रूपे वर्थिट नहीं है वनिंदू हसरंगा के लिए और मेरे इसाब से RCB की टीम अब कोई बजट वाले spinner के पीछे जाने वाली है और ये टीम जो है definitely केशाव महाराज और इस सोडी को जो है target सकर सकती है especially केशाव महाराज की पीछे जो है बहुत सारी टीम में जाने वाली है और बहती गंगा में जो है RCB की टीम भी हाथ दोने वाली है केशाव महाराज बहुत ज़्यादा कारगर साबित हो सकते है 2023 के World Cup में काफी अच्छा परफॉर्म किया था ये भी Indian है और मेरे इसाब से RCB की टीम जो है मतलब चाहेगी कि इनके पीछे जाए और इस सोडी के पास भी अच्छा experience है इस सोडी के पास भी turn बहुत अच्छा है वो lateral movement है Indian spin मतलब Indian pitches इसको जो है बहुत अच्छी तरीके से जानते है तो मेरे इसाब से ये दो spinners को जो है RCB की टीम टारगेट कर सकती है दोस्तों पांच्वी strategy जो कि RCB की टीम भी अपनाने वाली है और सारी franchises पर जो है मतलब इस strategy पर नजर रहने वाली है वो है some big targets जी आँ दोसो इस साल के auction में बहुत जादा बड़े बड़े प्लेयर अपना नाम दे रहे और ऐसे में RCB की टीम Mitchell Stark के पीछे जाने वाली है ये टीम क्रिस वोक्स के पीछे जाने वाली है ये टीम अगर कगी सुराबाडा को PB Case की टीम release कर देती है तो उनके पीछे भी जा सकती है तो मेरे इसाब से जो है ये strategy काफी जादा interesting रहने वाली है और देखना बड़ा interesting होने वाला है कि RCB की टीम कौन से बड़े players को लेती है एक Travis Head का नाम confirmed है एक रचिन रविंदर का नाम confirmed है और Mitchell Star को को भी target करना चाहेगी एक्स RCBA ने बहुत अच्छे form है Indian pitches को भली भाती जानते है और इनके पास अच्छा variation है साथी साथ गेंदबाजी बहुत अच्छी कर लेता है अच्छा उच्छाल है अच्छा कंट्रोल है लगातार विकेट विकेट गेंद बास ही करना आता है इनको तो मेरे इसाब से RCBA टीम चाहेगी कि ये तीन बड़े बड़े players को जो है target किया चाहे तो मेरे इसाब से ये 5 strategy थी जो कि RCBA टीम की mandatory रहने आली 2024 के auction में अब आपके मुताबिक कौन सी कौन सी रह सकती है और मुझसे जो है कौन सी कौन सी miss हो चुकी है फटा-फट से आप भी अपने opinion let me know in the comment section तो बस इस वीडियो में इतना ही तब तक लिए नमस्कार बाई बाई वीडियो को लाइक और चाहते है और अगली टीम कौन सी देखना चाहोगे फटा-फट से नीचे कौन सबसा सकते हो तो बस इस वीडियो में इतना ही तब तक लिए नमस्कार बाई वीडियो को लाइक और चाहते है चैनल को सब्सक्राइब करके बाई आक और भी ठोक देना बाई